हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज की इस वाली वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं Bullet 350 standard के बारे में, जो हमारी ओल्ड वाला मॉडल था, किक वाला मॉडल। दोस्तों आप में से बहुत सारे लोगों की कमेंट्स आ रही है जब से मैंने अपनी लास्ट वीडियो डाली है, जिसमें मैंने आप लोगों को बताया है कि Bullet 350 standard अभी भी मिल रही है लोगों को। तो आप लोगों की दोस्तों बहुत सारी कमेंट आने लगी है, भाई मेरे को भी दिलवा दो, मेरे को भी दिलवा दो, मेरे को भी दिलवा दो। इसके ऊपर डिटेल में बात करो, कैसे शोरूम वाले Bullet 350 standard को दो लाख दस हजार, दो लाख पंद्रह हजार, दो लाख बीस हजार रुपए की सेल कर रहे हैं, मतलब जो उसका प्राइस है उससे दस पंद्रह बीस हजार रुपए एक्स्ट्रा क्यों मांग रहे हैं। सो, आज की जो वीडियो होने वाली है वो कंप्लीट डिटेल में होने वाली है। दोस्तों आज मैं आप लोगों को सारी चीजें क्लियर करूंगा, कैसे आप लोग भी ले सकते हैं एंड कितने की आप लोगों को मिल रही है एंड ज्यादातर स्टेट्स में वाली बाइक मिल रही है कि नहीं मिल रही है। सो, आज हम लोग कंप्लीट डिटेल में बात करने वाले हैं दोस्तों। गाइस देखिए, Bullet 350 standard जो है वो बहुत सारे लोगों की फेवरेट बाइक है एंड बहुत सारे जो लोग हैं वो उसको लेना पसंद करते हैं, लेना चाहते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली लेकिन सबको वो बाइक नहीं मिल पा रही है। जब वो वाली बाइक दोस्तों बंद होने से पहले ही मैंने आप लोगों को बता दिया था भाई ले लो, फिर बाद में बहुत पछताओगे। नई वाली जो Bullet 350 है वो लोगों को नहीं पसंद आ रही है भाई, कितना भी कंपनी जोर लगा ले उसका प्रमोशन करने में, लेकिन अभी भी 80-90% लोग जो है वो पुरानी वाली बुलेट की ही डिमांड कर रहे हैं एंड कंपनी को बार बार ये बोल रहे हैं कि भाई हमारे को किक वाला मॉडल ही चाहिए स्टैंडर्ड में, बुलेट में। लेकिन कंपनी दोस्तों आप लोगों को पता है भाई नहीं सुनने वाली, एक बार जो कंपनी ने फैसला ले लिया वो ले लिया, क्योंकि देखिए दोस्तों इसमें कोई बुराई भी नहीं है, तो हर चीज जो है वो परमानेंट नहीं होती है, ये चीज आपको भी समझनी पड़ेगी एंड कंपनी तो ये चीज जानती है। लेकिन अब दोस्तों टाइम के साथ साथ जो है वो कंपनी को भाई बदलना भी पड़ेगा, अपने मॉडल को चेंज भी करना पड़ेगा। तो चलिए हम लोग आज जो बात करने वाले हैं वो ये करने वाले हैं भाई कैसे आप लोग Bullet 350 standard ले सकते हैं। देखिए गाइस, जैसे कि मैंने आप लोगों को अपनी प्रीवियस वीडियोस में भी बताया हुआ है एंड पहले भी अपनी बताया मैंने अपनी लास्ट वीडियो में कि भाई स्टैंडर्ड मिल रही है अभी भी, ये चीज मैं आप लोगों को 100% गारंटी के साथ बोल सकता हूँ, स्टैंडर्ड मिल रही है। देखिए दोस्तों शोरूम का जो नाम है, जिस शोरूम पे वाली बाइक मिल रही है वो मैं आप लोगों को अभी नहीं बता सकता खुलेआम पूरी यूट्यूब पे। अगर आप लोगों को पूछना है, जानना है तो भाई आप लोग मेरे को इंस्टाग्राम पे आके मैसेज कर सकते हैं, वहां मैं आप लोगों को बता सकता हूँ। लेकिन भाई दिल्ली में जहां मिल रही है मैं वही बता पाऊंगा आप लोगों को। अगर आप लोग किसी और स्टेट से वाली वीडियो देख रहे हैं सो आप लोग दोस्तों पता करिए। मैंने अपनी लास्ट वीडियो में भी आप लोगों को बताया हुआ है कि भाई अगर आप लोग जिस भी सिटी से वाली वीडियो देख रहे हैं, आपके सिटी में जैसे सपोज 5 शोरूम है, 10 शोरूम है, 6 शोरूम है, 8 शोरूम है, तो आप लोगों को अगर बाइक लेनी है और स्टैंडर्ड किक वाला मॉडल ही लेना है तो आप लोग दोस्तों एक बार मार्केट में घूमिए, आप लोग पता करिए कि भाई कहाँ पे किक वाला मॉडल मिल रहा है एंड किस शोरूम की सबसे कम सेल हो रही है। जिन शोरूम की सबसे कम सेल होती है ना दोस्तों, वहां पे आप लोगों को एक सौ एक परसेंट, एक सौ एक परसेंट आप लोगों को भाई बुलेट वहां पे मिलेगी किक वाली। एंड कंपनी हर शोरूम में, जहां तक मैं देख पा रहा हूं दोस्तों, हर शोरूम में कंपनी दो चार दो चार दो चार मॉडल भेज रही है स्टैंडर्ड के, पुराने वाले मॉडल के। एंड ये हिस्ट्री में पहली बार है भाई कोई बाइक बंद होने के बाद भी, लीगली बाइक बंद होने के बाद भी बाइक बिक रही है, वो भी शोरूम में। ये सबसे बड़ी बात है, वो भी नई बाइक, नई बाइक आप लोगों को शोरूम से मिल रही है, बहुत बड़ी बात होती है दोस्तों। तो भाई इसका मतलब इस बाइक में बहुत दम है, बहुत लोग इस बाइक की डिमांड कर रहे हैं, तभी ये वाली बाइक आ रही है और बिक रही है अभी भी बंद होने के बाद भी।
तो अब बात करते हैं भाई ये बाइक आप लोगों को मिलेगी कितने की। देखिए जो वाली बाइक बंद हुई है तो एक लाख पचासी हजार के आसपास इस बाइक का ऑन रोड प्राइस था, लेकिन ये बाइक आप लोगों को दोस्तों अब एक लाख पचासी हजार रुपए की बाइक कोई भी नहीं देगा। ये बाइक अब आप लोगों को मिलेगी, अगर आप लोगों को किसी, आप लोग किस्मत वाले हैं, किसी शोरूम में आप लोगों को मिल गई तो भाई आप लोगों को एक लाख पचासी हजार रुपए की कोई नहीं देगा। मिनिमम ये बाइक आप लोगों को मिलेगी दो लाख दस हजार रुपए की एंड मैक्सिमम ये बाइक आप लोगों को मिलेगी दो लाख बीस हजार रुपए की। शोरूम वाले इस बाइक को पंद्रह से बीस हजार रुपए ऊपर बढ़ा के भाई बेच रहे हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही सुन रहे हो आप लोग, पंद्रह बीस पच्चीस हजार रुपए महंगी मिल रही है बाइक, सस्ती कहीं भी नहीं मिलेगी आप लोगों को। मिनिमम मिलेगी दो लाख दस हजार रुपए की, वो भी तब जब आप किसी नियरेस्ट शोरूम में या कोई आप लोग अपने शोरूम में जैक लगवाएंगे, आप लोग अप्रोच लगवाएंगे, तब आप लोगों को इतने की मिलेगी। और अगर आप लोगों को दोस्तों कोई अप्रोच वगैरह नहीं मिलती है तो दो लाख दस पंद्रह बीस हजार रुपए आप लोगों को भाई कंपनी बेच सकती है, जितना भी उसका मन करेगा। लेकिन आप लोग तुड़वा लेना भाई, वो प्राइस कम कर देते हैं, ठीक है। एंड दोस्तों कंपनी आप लोगों को भाई विद एसेसरीज बाइक देगी, ये भी जान लेना। अगर आप लोग सोच रहे हो कि मैं खाली बुलेट ले लूंगा, खाली बाइक बाइक चाहिए मेरे को, तो ऐसा नहीं होगा। दो लाख पंद्रह हजार रुपए, दो लाख बीस हजार रुपए में कंपनी आप लोगों को सारी एसेसरीज लगा के दे रही है। ये कंपनी शायद इसी में ही कमा रही है, जो शोरूम वाले इसी में कमा रहे हैं, इसीलिए वो आप लोगों को सारी एसेसरीज लगा के देंगे। अब बता हूं आप लोगों को बाइक के साथ आप लोगों को मिलेगा क्या क्या। भाई देखो एक लाख पचासी हजार रुपए की तो बाइक की कॉस्ट हो गई, वो आप लोगों को मिलेगी one lakh eighty five thousand four hundred sixty seven rupees bike का कॉस्ट है। इसके बाद बारह सौ चार रुपए का आप लोगों को दोस्तों इसमें जीरो टैप इंश्योरेंस मिलेगा। पैंतालीस सौ रुपए का आप लोगों को इसका इंजन गार्ड यानी कि इसका लेग गार्ड आप लोगों को मिलेगा। इसके बाद बाइक में जो इंजन बफिंग होती है वो दो हजार रुपए कंपनी कॉस्ट करती है, वो आप लोगों को साथ में मिलेगी। इसके बाद इसमें आप लोगों को सत्ताईस सौ रुपए का हेलमेट मिलेगा। सम गार्ड आप लोगों को मिलेगा दोस्तों, जिसकी कॉस्टिंग आप लोगों को बत्तीस सौ रुपए मिलेगी। एंड इसमें एक दोस्तों एनपीसी, ये मुझे नहीं पता क्या होता है, लेकिन ये कोटेशन में आ रहा तो मैं आप लोगों को पढ़ के बता रहा हूँ। ये आप लोगों को 899 की इसमें एनपीसी मिलेगी, जिसको पता है भाई कमेंट कर देना। और इसमें किट का चार्ज लिखा हुआ है जो आप लोगों को nine thousand eight hundred ninety nine rupees आप लोगों को मिलेगा। ये शायद उन लोगों के लिए दोस्तों जो उसको फाइनेंस कराएंगे, जो उसको लोन कराएंगे, शायद उसका ही होगा किट चार्ज वगैरह, एनपीसी वगैरह। बाकी आप लोगों को अगर पता है ये सब चीजें क्या होती है तो आप लोग मेरे को बता देना। सो ये आप लोगों को बाइक के साथ जो चीजें मिलेंगी तब जाके बाइक आप लोगों को दो दस से लेकर दो बीस के बीच में आप लोगों को मिलने वाली है। एंड दोस्तों ये वाली बाइक आ रही है, मैं फिर ये बात बोल रहा हूँ, एंड दो चार दो चार हर शोरूम पे वाली बाइक रॉयल एनफील्ड भेज रहा है। लेकिन दोस्तों ये चीज आप लोगों को ओपनली कोई भी शोरूम वाला नहीं बोलेगा, ये चीज मैं आप लोगों को अभी बता देता हूँ। कोई भी जो शोरूम वाला ये चीज ओपनली नहीं बोल रहा है एंड कोई भी नहीं बोलेगा, ये चीज भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। दोस्तों मैंने आप लोगों को अपनी पहली वाली वीडियो में भी आप लोगों को विद प्रूफ दिखाया था कि भाई लोगों को बाइक मिल रही है। एंड अभी भी तेरह सितंबर या चौदह सितंबर की वो वीडियो थी दोस्तों जो मैंने आप लोगों को दिखाई थी, जिसमें उस बंदे को डिलीवरी मिल रही है एंड मैंने आप लोगों को लाइव प्रूफ दिखाया था। उस वीडियो का लिंक भी मैं आई बटन में डाल दूंगा, वो वाला वीडियो भी आप लोग जाके देख लेना। दोस्तों एक चीज और है भाई, कोई भी आप लोगों को खुल के नहीं बोलेगा, शोरूम में जाके आपको सामने से बात करनी पड़ेगी। कॉल पे अगर आप लोग सोच रहे हैं भाई कॉल कर करके पता कर लूंगा, तो ऐसा नहीं है, ठीक है। कॉल पे ये चीज आप लोगों को कोई भी नहीं बताएगा क्योंकि लीगली बाइक बंद हो चुकी है एंड बंद होने के बाद भी कोई बाइक बेचना दोस्तों इसे एक खुलेआम कोई भी नहीं करेगा, ठीक है। एंड इसी वजह से मैं शोरूम का नाम नहीं ले रहा हूँ, नहीं तो मुझे पता है कि इन शोरूम पर बाइक मिल रही है। मैं आप लोगों को अभी खुलेआम ही बता सकता हूँ, लेकिन भाई मैं अभी नहीं बताऊंगा क्योंकि इसमें कुछ ना कुछ चक्कर पड़ जाएगा।
बाद में मेरा, ठीक है। तो इसलिए मैं भाई अभी नहीं बता पा रहा हूँ आप लोगों को खोला, लेकिन बाइक मिल रही है। और एक चीज और, तो अगर शोरूम वाले आप लोगों की बुकिंग ले लेते हैं ओल्ड वाली Bullet 350 standard की, तो आप लोगों को 101% बुलेट मिलेगी पुरानी वाली, चाहे वो 10 दिन बाद मिले, 15 दिन बाद मिले, चाहे अक्टूबर में मिले, चाहे नवंबर में मिले। अगर उन्होंने बुकिंग ले ली तो आप लोगों को भाई पुरानी वाली ही बुलेट मिलेगी, बस आप लोगों ने वेट करना पड़ेगा, इतना आप लोगों को करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप लोग की जेब में पैसा है भाई, पैसा खर्च करना चाहते हो, तो आप लोगों को बहुत ही जल्दी बाइक मिल जाएगी, क्योंकि भाई सीधी सी बात है, उनको पैसों से मतलब है, बाइक से मतलब नहीं है शोरूम वालों को। तो ये थी मेरी आज की बहुत ही ज्यादा डिटेल वीडियो जिसमें मैंने आप लोगों को सारी चीजें बहुत अच्छे से बताई, एंड I am sure आप लोगों को सारी चीजें समझ में आई होगी। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम है, कोई कंफ्यूजन है, कोई डाउट है तो कमेंट कर सकते हो, और अगर मेरे से पर्सनली बात करें तो इंस्टाग्राम पे आ सकते हो, डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को लिंक मिल जाएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही था। चलिए मिलते हैं कल शाम 6 बजे किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।